तब फिर से मैं आप लोगों के लिए पिछले वर्स के एक नए प्रिशन पत्र का श्योलिशन लेकर आया हूँ मैं हूँ बिकास धाकाड और अगर आपको हमारी वीडियो के सभी पीडिये अप ग्यानलोग करना चाहते हैं तब आप हमारा एप्लिकेशन डानलोग करें हमारे तेज एजुकेशन एप पर आपको रोजन मद्धिकृदिस करेंट अफेर राद दस वाई तक उपलम्द कराया जाता है और सभी विशियों के नोच साब को बहीं पढ़ने को मिलते हैं डानलोग भी आप कर सकते हैं आसानी से फ्री मॉक्टेश सारे चीजे निश्वल्क हैं आई शुरू करते हैं सबसे पहला प्रश्ण है आज का कि मृदा जो बहुत कम जल अवसोस करती है वो कौनसी है दोमट मृदा या फिर जनक चटान या फिर बालू मृदा या फिर चिकनी मृदा तो हमें से याद रखिएगा ऐसी मिट्टी ऐसी मृदा जो बहुत कम जल का अवसोशन करती है वो है बालू मृदा अगला प्रश्ण है कि तारपीन के तेल का सुधी करण किया जाता है किसके द्वारा तारपीन के तेल का सुधी करण भाप आस्वन के द्वारा किया जाता है किसके द्वारा भई भाप आस्वन के द्वारा तारपीन के तेल का सुधी करण किया जाता है प्रश्ण है कि निम्न तत्त्व में बिद्धुत रणता का सही बढ़ता करम कौन सा है आपको बढ़ती करम में यहाँ पर लगाना है इसका सही जवाब में बढ़ता करम है वही विकलक सी अगला प्रश्ण है दो पिंड एक दूसरे से एक दूसरे के ब्रुद्ध रगड़े जाते हैं तो क्या होगा इलेक्ट्रोन खोएंगे या फिर भी इलेक्ट्रोन प्राप्त करेंगे या फिर एक इलेक्ट्रोन खोएगा और दूसरा प्राप्त करेगा या फिर इन में से कोई नहीं तो दो पिंड एक दूसरे के ब्रुद्ध अगर रगड़े जाते हैं तो एक इलेक्ट्रोन खुएगा और दूसरा क्या है भई प्राक्त करेगा प्रश्न है कि घर्सन बल सीधे समान पाती होता है किसके घर्सन बल सीधे गतिमान बस्तू के भार छेत्रफल आकार आद कारकों के क्या है भई समान पाती होता है क्या होगा बिकल्प सी इसका सही जवाब होगा प्रश्न है कि पराग कंद उत्पन होते हैं किस में घर्सन है कि एक रेतिली जमीन पर बिखरी हुई लोही की कीलों को एकत्रित करने में जो बल प्रिप्त होता है वह कौन सा होता है बहुत ही अच्छा प्रशन है संदर प्रशन है वेरी वेरी इंपोर्टेंट हमें से याद रखें यहाँ पर चुम्ब की बल प्रिप्त होता है ओके अगल दिन पुनह चरम इस्थिती पर होने के मद्य के समयांतराल का निर्धारन तो भई इसका निर्धारन प्रत्वी का अपनी अच्छ पर घूड़न के द्वारा किया जाता है उके विखल ए इसका सही जवाब है प्रश्ण है कि राइजू बीम अच्छा उदारन है किसका लिख स अनवार एमीनो अमलों की संख्या होगी कितनी तो जीवन में ब्रद्धी और संतलन को बनाए रखने के लिए अनवार एमीनो अमलों की संख्या है आठ कि बोगें वहीं या परवड्धित होता है लेरिग कटिंग या फ्रेयं में से कोई नहीं बूगें वहीं या परवर्धित होता है कैसा कटिंग से परवर्धित होता है बोगिन बेल या भई कटिंग से परवर्धित होता है इस देख के लिए आगे वड़ते हैं अगला प्रश्न है कि प्रवलता ध्वनी कौण इसका मापक है तो प्रवलता ध्वनी कौण भई लंबाई का मापक है प्रश्न है कि दो अमिस्रणिय द्रवों को निम्न विधी से प्रथक कर सकते हैं बताएगा तो दो अमिस्रणिय द्रवों को प्रथक करने के लिए जो विधी यूज की जाती है वो है प्रथक कारी कीप विधी तो प्रथक कारी कीप के द्वारा दो अमिस्रणिय द्रवों को अलग कर सकते हैं अगला प्रश्ण है कि किसी साज की टाइट की गई डूर जो डोट आबरती की ध्वनी उत्पन करती है तो भई किसी भी साज की टाइट की गई जो डूर है वो उच्छ आपरती की ध्वनी तरंग क्या है भई उत्पन करती है प्रश्ण है कि NH3 में N की संयूजकता है HCL में CL संयूजकता से कितना गुना अधिक है तो भई ये अधिक है तीन गुना अगला प्रश्ण है इस वीडियो में इतने ही प्रश्ण मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में हम देखेंगे भाग 26 जिसमें सभी प्रश्णों का शॉलिशन हम देखेंगे जिसमें सभी प्रश्ण का शॉलिशन हम देखेंगे